नमस्कार दोस्तों, कहते हैं कि दुनिया जो है बहुत सारी समस्याओं से घिरा पड़ा है या इन दिनों जो है पूरी दुनिया में अनेक समस्याएँ हैं जिसको लोग सहन नहीं कर पा रहे हैं और काफ़ी दुखी हैं। मैं बता दूं दोस्तों कि एक वाक्य याद रखिएगा कि मनुष्य हमेशा दुखी रहेगा क्योंकि वो जानता नहीं कि वो चाहता क्या है। मित्रों, आज भी हम अपनी समस्याओं को चुटकी में सॉल्व कर सकते हैं। एक्चुअली क्या है कि हम अपने मन को इतना चंचल किए हुए हैं कि हम अपनी समस्याओं में ही घिरे पड़े हैं। आज आप अरबपति बन जाएं, करोड़पति बन जाए, किसी प्रकार का धन आपके पास हो जाए, तो क्या आप सोने के बिस्किट खाएंगे क्या? हीरे के टैबलेट खाएंगे क्या? क्या खाएंगे? आपको खाना होगा वही आपका रोज़मर्रा की भोजन, रोटी चावल, और यही आपका शुद्ध होगा। आप तुलना कीजिए, एक तरफ आ, कुछ व्यक्तियों को लगातार बर्गर पिज़्ज़ा खिलाइए जो कि काफ़ी कॉस्टली आते हैं, हज़ारों हज़ार रुपया में आते हैं। एक तरफ उसी पैसा से एक गरीब को आप भोजन कराइए, चावल साग भात खिलाइए, सब्जी खिलाइए, जो कि आपका सबसे है ना। तो आप यहाँ पे महसूस करेंगे कि जो आपका पिज़्ज़ा बर्गर खाया वो बीमार होता चला गया और जो साग भात खाया वो स्वस्थ होता चला गया। तो आज भी जो है हमारा जो बेसिक खर्च है वो काफ़ी कम है, लेकिन आप जो है इन दिनों लग्जरियस ज़िंदगी जीने के कारण जो है अपने आप को नुकसान पहुंचा रहे हैं। लोग समझ ही नहीं रहा है कि सफल कौन है। सफल वो है जो एक अच्छा ज़िंदगी जी रहा है, या सफल वो है जो हज़ारों लाखों करोड़ों कमा करके बीमार है, हर समय परेशान है, वो है। आज भी आप जंगल में चले जाइए, बहुत सारे आदिवासी ऐसे हैं जो मग्न रूप से खाते हैं, पीते हैं, इंजॉय करके सोते हैं, भर नींद मतलब पूरा रात अच्छी तरह से सो पाते हैं। हम लाखों करोड़ों कमा करके भी अच्छा नींद नहीं ले पाते हैं। तो आपको यहाँ पे महसूस करना होगा कि आखिर सफलता किसमें है, सफल कौन है, वो या हम। अपना सोच बदलें तो आप किसी भी समस्या का समाधान खुद कर सकते हैं, लेकिन आप आवश्यकता को बढ़ाते जाइएगा, आपका मन जो है चंचल होते जाएगा। तो मैं महसूस करता हूँ, जहाँ तक मैं अध्ययन किया हूँ, कि अगर आप इस तरह के सोच रखते हैं तो आप हमेशा दुखी रहेंगे। अपनी आवश्यकता को कम कीजिए, परेशानियाँ कम आएगी। आवश्यकता को बढ़ाइएगा, परेशानियाँ बढ़ती जाएगी। तो दोस्तों, आप खुश रहिए, आप महसूस कीजिए कि मेरा दो हाथ सही सलामत है, मेरा आँख सही सलामत है, कान सही सलामत है, शरीर में किसी प्रकार की बीमारी नहीं, यही सबसे बड़ा सफलता है। इसके अलावा आपको कुछ नहीं चाहिए। बाकी सब जो है आपका मोह माया है, मृग मृचिका की तरह कि आप उसके पीछे भाग रहे हैं, भाग रहे हैं, भाग रहे हैं। कब तक भागिएगा? भागने का एक सीमा होता है। तो आप तनाव मुक्त होना चाहते हैं तो आम जिंदगी जीने का प्रयास कीजिए, छोड़ दीजिए किसके पास क्या है। आप परेशान रहते हैं कि फैमिली में इसके पास ये है, ये है, इसके पास फ्रिज है मेरे पास नहीं है, इसके पास कूलर है मेरे पास नहीं है, इसके पास एसी है मेरे पास नहीं है, इसके पास कार है मेरे पास नहीं। क्यों? जो कार पे बैठ रहा है वो आपका पचास साल जी रहा है, जो पैदल चल रहा है वो अस्सी साल जी रहा है। हम क्यों कार पे बैठे? ठीक है, हम समाज के अनुरूप चलना चाहिए, लेकिन समाज के अनुरूप में चलने का मतलब ये नहीं होता है कि हम अपने आप को नुकसान पहुंचाएं। तो मित्रों, अपनी आवश्यकता को कम करें, खुश रहिए, खुश रहिएगा, आपके शरीर से अनेकों बीमारियां बाहर चली जाएगी। आप दुख रह, दुखी रहिएगा, हजारों बीमारियां आपके अंदर प्रवेश कर जाएगी। अब आपको तय करना है कि आपको दुखी रहना है या सुखी रहना है।